मनोच सर ने बहुत काफी शरल तरीके से आप लोग को शुक्त गजीयों की प्रिया बताया कि तागे आप सब जादातर यहां पर जो लोग बैठे हैं मैं देख रहा हूं जादतर आप लोग 40 प्लस हैं या 50 प्लस भी हैं बच्चे बहुत कम हैं महिलाया तो ना के बराबर है और नहीं हैं क्या होता है इस एज में जादतर दिखते घुटनों की समश्या हो जाती है या सर दुपने लग जाता है या गर्दन मूडने में समश्या हो जाती है कमर की समस्या हो जाती है, मैं देख रहा हूँ यहां पर कि आग सब योग कर रहे हैं यहां पे लेकिन बैठें कमर भुका करके, ठीक है, तो बैठना, उठना, सोना, खाना, यह सकता एक तरीका है, अगर आप इस इसको फोलो नहीं करेंगे, तो विमारिया आए ही ही आएगे, तो सब सीजों पर हम ध्यान रखेंगे, आदा गंटा का समय है, लेकिन आदा गंटा में मैं प्रयाज करूँगा कि आपको काफिस कुछ इतना दे दू, कि आज तो भी योगा डे है, आज पुरी शंसार में योगा मनाया जा रहा है, तो इसका उज़े शिलिए नहीं है कि आ आप एक घंटे के लिए आज करें और फिर धर में जाकर के बैचेंगे, नहीं, आप एक घंटे यहाँ पर किये, जो आपने किया, आप धर पे भी इसको जाकर के करना है, तो योग की सिवात सबसे पहले हम भीक मंत्र के चांद करेंगे, आज अंदा योग डिवश्वी है औ और पुरे शंसार में मनाये जा रहा है, तो आईए हम सब पहले, बीन आशन जैसे पहले सुखासन, हम बैठते हैं, तो एकदम आराम से बैठते हैं, बैठने में कोई तकलिफ नहीं है, तो इसको बोलते हैं सुखासन, और फिर लेट पर नीचे, राइट पर इसको उपर हो अगर आप पदमासन में बैठ सकें, तो पदमासन में बैठिये, सुखासन में बैठ सकें, तो सुखासन में बैठ सकें, और जिस अवस्था में आप सहर भाव से बैठ सकें, उससी अवस्था में बैठेंगे, मंत्र की शान तो शुरुआत करेंगे, रिगवेत का मंत्र बोल बियाएगे और और दो वाराती मंत्र बोलेगें मंत्र दूराएं जहां रहे हैं और फिर एक शंगीत के मात्रम से हम अपने वक्तववितों करेंगे और थोड़ी योग के बारे में और फिर क्यों होता है कि आज कल योग के शांस करते हैं उसमें फ़ड़ा जी डाल दे तो और आप बढ़ जाता है तो हो सकता है कि आप सब जिस एज में हैं बूतने दख के लिए पर प्रोब्लम और नहीं भी है तो भी करते हैं कि शरीव में रोग है तो आप योगा अब गैस्ट करें लेकिन उसके साथ छुड़ा से घ्डाल दे तो बहुत जल्दी काम करता है तो मैं कुछ श्रीकित सा प्रद्र जी आपको शर्ल परिकी से बताऊंगा, आप उसका इस्वाल करके कुछी दिनों में उसका रिजल्ट पा सकते हैं और ताफी दिन हो गए मेरे कुल अध्वाग मैंदेश विश्वाज पढ़ाई किया, उसके बाद डेट साल तक समाज में सेवा दिया कि आपकी चार साल से मैं दिल्ली में रता हूँ तो आपको कुछ ऐसी चीज़े बता करके जाओंगा, ताकि आप पूरे हेल्डी रश रखे, अपने आपको भी रखे, अपने परिवार को भी रखे, तो सभी लोग नमस्कार का मुद्रा बनाएं, यहां जोड़ी है सभी लोग, और अपने कमर को जुखा करके नहीं, टाइ सिधा करके बैठे हैं, और यह नहीं है कि आप ऐसे बैठे हैं, तो ऐसे बैठे हैं, पूरा, तभी कभी पड़ाता, रिलक्स भी हो जाएं, ताकि बॉड़ी आपकी बैलेंस का है, तो सभी लोग नमस्कार का मुद्रा बनाएं, आपने आखे बन किजे, चाज बाव से आखे बनाएं, मेरे शाथ, ओम की ध्वनी, त्वे टैंज, तीम बाद, ओम की ध्वनी करेंगे, ओम की बैलें広 खारा बावान, आपकी बनाएं, आपकी लोगए बनाएं, इस दो ध्याख केली हो안ोजार करो डालें हो जाखे बनाएं, ₂ं उलक्की ठोगिए, उलक्ष्ण पक्तिम नमस्क्तिकृत्स, अओम उल्याखे आखे लोगद्धिय। मंत्र को दूराएंगे, अगर मेरे शाहत दूराज सके तो दूराएंगे और नहीं तो मैं आगे से बोल रहा हूं, आप सब पीछे से बोलेंगे शांगत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त यतापुर्वे संजाना नाउ पासते संजाना नाउ पासते गाय प्रिमान एक बातो है सेवी लोगे एक्षाँ आप्धुम्हातु को रख करें आप और अपने मुखमंदाद पर लगाएं और जूरी से अपने हांके खोलें जग्जी आप योग प्रणायम का शुरुआत करें तो कम से कम ओम की भणी और गायक्रीमन उचरुब बोलें ओम की भणी जब हम करतें तो ओम में कितने साथ होतें बताएंगे कितने होते हैं तीन कौन कौन साथ नहीं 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 यह आपको जाना चाहिए ओम जो है न यह एक ऐसा सब्द है कि इसको हर धन्षंपुदायों में क्यूकार किया है कितने धन्षंपुदायों हैं जो इश्कर को नहीं मानते हैं पर मात्मा को नहीं मानते हैं लेकिन ओम को मानते हैं, निरंतर शोर्य जो है उसमें से इवन ही निकलती रहते हैं, निरंतर ओम, ओम, ओम में तीन शब्द है, और ओम और मा, यह जो तीन सब्द है ना, यह हमारे शरीर से रिलेड़ है, आप अपका उचारण करते हैं, तो आपकी लेप साइड की बौड़ी क करते हैं, और जब उघ्र उचारण करते हैं, तो आपकी राइट सईड की बौड़ी काम चारण करते हैं, जब आप म उचारण करते हैं, तो नाभी से हवव आती है, और अगर इशह थरा में मिलती है, यही जिचोबी second, आप अगर फ्रैटिटल करना चाहें, तो कर लिशे त आप गले पर आपने हाथ परके लिए यहां परकेए आप और आप का उचानध करके देखिए इधर की थदा सा धड़तन जादा है कि आप देखिए लेप शाइट का कर रहा है ना उसमें कमपन हो रही है वैसे हो रही है अब वूपा उचानध कि लंबा आपको काउचान कीजिए लंबी गरी चीवा खरक बैठे मुथब चाएकचे फटे लगें एडा फेगला और सुसुमना, शोर्य और संद्र कि बताया नुहीं सोर्य का मतलब गरं और संद्र का मतलब हंढ़ा अब ओम की ध्वनी का उचान करते हैं, आपकी एडा फेगला नाडि और सुसुमना ये शुत होते हैं प्रेन बताया कि लगभाग शरीर में 75,000 नाडियां होती है जब आप ओम कुचारण करते हैं और नाडी शोधन या अनलोमी लोग प्राड़यां करते हैं तो आपकी सारी नाडियों तो जो ब्लॉकेज हैं वो धूर होते हैं और शरीर आपका तो ठीक रहता है मन भी ठीक रहता हैं वहाँ पर भी आपका व्योवार चिंचन अच्छा होना चाहिए और ती अध्यात इसमें भी आपका लगाओ होना चाहिए इसको मानना चाहिए तो आईए आपनी बातों को हम एक थोड़ा को संगीत के मार्दन से और वितार करेंगे कि योग आदमी को कर देता बिल्कु अधर प्रकार से हमें चाहिए तो गित का कुछ ऐसा बाव है तो आईए गित में चुछें पहले